हेलो बच्चों, हमारे YouTube channel ARASTU education में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा चौथी की अंकुर अभ्यास पुस्तिका से हिंदी विषय के पाठ दो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के प्रश्नोत्तर। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे मौखिक भाषा विकास या चर्चा। चित्र पर चर्चा के लिए प्रश्न है, उसे पढ़ेंगे। पहला है, नीम से हमें क्या क्या लाभ होते हैं? तो हमें नीम से नीम की पत्तियां प्राप्त होती है, जिससे औषधि बनाई जाती है, साबुन बनाई जाती है। अगला है, फोड़े फुंसियों को ठीक करने के लिए नीम के किस भाग से साबुन बनाया जाता है? तो नीम की पत्तियों से साबुन बनाया जाता है। किन्हीं पांच औषधि वृक्षों के नाम बताइए। तो औषधि वृक्ष है नीम, आंवला, तुलसी, एलोवेरा, शीशम। अगला है, निबोरी किसे कहते हैं? तो निबोरी नीम के फल को कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, पठन बोध पढ़िए, इसे आप पढ़ लें। आगे देखेंगे लिखित भाषा विकास। पठन बोध में दिए गए पाठ्यांश सात मई सन अठारह सौ इकसठ को डैश भी प्रकाशित हुई तक के अंश को लिखिए। हमने जो पठन बोध पढ़ा है उसी से लेके लिखेंगे, सात मई से लेकर प्रकाशित हुई तक यहाँ पर लिख लेंगे। देखिए कैसे लिखा हुआ है, यहाँ पर आप ये भी ये लिख लें। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक एक, बचपन में रविंद्रनाथ को किस नाम से पुकारा जाता था? इसका उत्तर लिखिए, रवि कहकर पुकारा जाता था। बचपन में रविंद्रनाथ को रवि कहकर पुकारा जाता था। प्रश्न क्रमांक दो, दिए गए शब्दों में पन जोड़कर नए शब्द बनाइए। उदाहरण दिया है, बच धन पन बराबर बचपन। <clears throat> शब्द दिए हैं लड़क, बाल, पच, अपना। इनमें पन लगाकर शब्द बनाएंगे, लड़कपन, बालपन, बच, बचपन और अपनापन। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक तीन, रविंद्रनाथ टैगोर की प्रमुख रुचियां क्या-क्या थी लिखिए। इसके उत्तर में लिखिए, संगीत, चित्रकला एवं नाटक में टैगोर की रुचियां थी। आगे बढ़ेंगे, शब्द या वाक्य पठन लेखन गतिविधियां। प्रश्न क्रमांक एक है, वाक्यों को पढ़िए और लिखिए। वाक्य लिखा है, पहला वाक्य है, रविंद्र को सभी कोकिल कंठी कहते थे, इसे यहाँ पर लिख लें। दूसरा है, वे धार्मिक एवं प्रकृति प्रेमी थे, यह भी यहाँ पर लिख लें। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक दो, शब्दों का वाक्यों में प्रयोग करें। उदाहरण, जन्म।
रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म कलकत्ता, कोलकाता नगर में हुआ था। अगला वाक्य है कविता। कविता पर वाक्य बनाएंगे। रविंद्रनाथ टैगोर ने सात साल की उम्र में पहली कविता लिखी। कविता के नीचे अंडरलाइन कर लें। अगला है रुचि। टैगोर की संगीत में रुचि थी। रुचि के नीचे अंडरलाइन कर लें। शिक्षा। रविंद्र ने उच्च शिक्षा इंग्लैंड में प्राप्त की। शिक्षा के नीचे अंडरलाइन कर लें। आगे देखेंगे धारा प्रवाह पठन। पढ़िए। जीजाबाई ने शिवनेरी दुर्ग की अधिष्ठात्री शिवाई देवी से प्रार्थना की थी कि मुझे वीर पुत्र की प्राप्ति हो। देवी की कृपा से उन्हें ऐसा ही पुत्र रत्न प्राप्त हुआ। शिवाई देवी के प्रति श्रद्धा के कारण पुत्र का नाम शिवा रखा। तो इसके आधार पर मौखिक प्रश्न देखेंगे। प्रश्न क्रमांक एक, जीजाबाई ने शिवाई देवी से क्या प्रार्थना की थी? तो मुझे वीर पुत्र की प्राप्ति हो। उत्तर में आप जवाब देंगे, मुझे वीर पुत्र की प्राप्ति हो। लिखित प्रश्न है, प्रश्न एक, जीजाबाई ने अपने पुत्र का नाम शिवा क्यों रखा? इसके उत्तर में लिखिए, जीजाबाई ने शिवाई देवी के प्रति श्रद्धा के कारण अपने पुत्र का नाम शिवा रखा। आगे बढ़ेंगे, स्वतंत्र अभ्यास। स्वतंत्र लेखन में किसी भी महापुरुष के बारे में तीन से चार वाक्य लिखना है। तो हमने लिखा है रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में। पहला पॉइंट लिखिए, रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म सात मई अठारह सौ इकसठ को हुआ था। दूसरा, इनके पिता का नाम देवेंद्र नाथ टैगोर था। तीसरा पॉइंट, इनको बचपन में रवि कहकर पुकारते थे। चौथा पॉइंट, सन 1912 में इनको नोबेल पुरस्कार मिला। आगे बढ़ेंगे, स्वतंत्र पठन पढ़िए, इसे आप पढ़ लें, नीला गीदड़, इसे आप पढ़ लें। इसके आधार पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। प्रश्न एक है, गीदड़ के नीले होने का क्या कारण था? तो उत्तर है, गीदड़ के नी गीदड़ नील के बर्तन में गिर गया था, जिससे वह नीले रंग का हो गया था। तो बच्चों, यहाँ पर दिवस एक का कार्य कंप्लीट होता है। अब हम पाठ दो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के दिवस दो का कार्य भी यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मौखिक भाषा विकास या चर्चा।
यहाँ पर चित्र दिया है आम के वृक्ष का, इस पर चर्चा करेंगे। मौखिक चर्चा के लिए प्रश्न है, किन्हीं पांच फलदार वृक्षों के नाम बताइए। तो पांच फलदार वृक्ष हैं आम, केला, जामुन, सेब, संतरा। आप भी अपने अनुसार फलदार वृक्षों के नाम बताइए जो आपको याद हो। अगला पॉइंट है, आम के फल से बनने वाली खाद्य सामग्रियों के नाम लिखिए। आम से बनता है आम रस, और क्या क्या चीज़ें बनती है आप भी बताएं। आम के फल को और किस नाम से जाना जाता है? आम के फल को फलों का राजा नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़ेंगे, पठन बोध। <clears throat> अभ्यास पुस्तिका में प्रथम दिवस में दिए पठन अंश को पढ़िए। आगे बढ़ेंगे, लिखित भाषा विकास। पठन बोध में दिए पाठ्यांश में से वे रविंद्रनाथ के नाम डैश गुरुदेव का निधन हो गया तक के अंश को लिखिए। यहाँ पर आपको पठन बोध में जो पढ़ा है आपने उसी को यहाँ पर लिख लेना, जैसे हमने लिखा है ये वाला सात मई से जो आपने शुरू किया है पठन बोध, उसे यहाँ से पढ़कर यहाँ पर लिख लें। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक एक, पठन अंश को पढ़ने के बाद लिखिए। देखेंगे गुरुदेव का गान। गुरुदेव ने क्या कौन सा गान बनाया है? जनगण मन। गुरुदेव का विद्यालय शांति निकेतन, गुरुदेव का संगीत रविंद्र संगीत और गुरुदेव का पुरस्कार नोबेल पुरस्कार। ऐसा आप भी लिख लें। आगे देखेंगे शब्द वाक्य पठन लेखन गतिविधियाँ। प्रश्न एक है, सब <coughs> शब्दों को <coughs> पढ़िए और लिखिए। इन शब्दों को पढ़ना है और यहाँ पर खाली जगहों में लिखना है, जैसे गीतांजलि, पुरस्कार, राष्ट्रगान, संगीत, जलियांवाला इत्यादि। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक दो, शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए। उदाहरण दिया है, पुस्तक, पुस्तक हमारी मित्र होती है। पहला वाक्य है विद्यालय। पहला शब्द है विद्यालय, इसका वाक्य में प्रयोग करेंगे, हम प्रतिदिन विद्यालय जाते हैं। विद्यालय के नीचे अंडरलाइन करेंगे। दूसरा शब्द है प्रसिद्ध। आगरा के पेठा बहुत प्रसिद्ध है, प्रसिद्ध के नीचे अंडरलाइन करेंगे। तीसरा शब्द है संगीत। मुझे संगीत का शौक है, संगीत के नीचे अंडरलाइन करेंगे।
आगे बढ़िए, धारा प्रवाह पठन। पढ़िए। मेरा नाम दीपा है। मेरी नानी के गांव में एक बहुत बड़ा बरगद का पेड़ था। मैं इसे बड़ी लटों वाला पेड़ कहती थी। यह हमारे घर के पीछे बगीचे में लगा था। पेड़ बहुत ही पुराना था, उसकी लटें लंबी थी। इसके आधार पर हम मौखिक प्रश्न देखेंगे। प्रश्न एक है, दीपा बरगद के पेड़ को बड़ी लटों वाला पेड़ क्यों कहती थी? क्योंकि पेड़ की लटें बहुत बड़ी थी। लिखित प्रश्न देखिए। प्रश्न एक है, बगीचे में क्या क्या होता है? अपने शब्दों में लिखिए। तो उत्तर में लिखिए, बगीचे में विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे होते हैं। आगे बढ़ेंगे, स्वतंत्र अभ्यास। स्वतंत्र पठन। अपने पुस्तकालय से किसी एक कविता या कहानी की पुस्तक लेकर पढ़िए और लिखिए। हमने कविता ली है, कविता का नाम है सीखो। कविता किसके बारे में है? तो प्रकृति से सीखने के बारे में है। आप भी ये लिख लें। आगे देखेंगे स्वतंत्र लेखन। चंद्रशेखर आज़ाद का जन्म मध्य प्रदेश के अलीराजपुर जिले के भावरा चंद्रशेखर आज़ाद नगर गांव में हुआ था। ईश्वर ने जैसे उनको आज़ादी का अलख जगाने धरती पर भेजा था, माँ बाप के प्यार को छोड़कर देश की सेवा में समर्पित होना आज़ाद के हृदय की महानता को सिद्ध करता है। प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखिए। प्रश्न एक है, ईश्वर ने चंद्रशेखर आज़ाद को किस कार्य के लिए धरती पर भेजा था? तो इसका उत्तर लिखिए, ईश्वर ने चंद्रशेखर आज़ाद को आज़ादी का अलख जगाने धरती पर भेजा था। प्रश्न दो है, आज़ाद की कौन सी बात उनकी महानता को सिद्ध करती है? इसका उत्तर है, देश की सेवा में समर्पित होना। तो बच्चों, यहाँ पर दिवस दो का कार्य भी कंप्लीट होता है। हम आज दिवस तीन का कार्य भी यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। तो देखेंगे मौखिक भाषा विकास या चर्चा। यहाँ पर चित्र दिया है, यह एक हाथी का चित्र है और भी जानवर यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जैसे खरगोश और भी इत्यादि जानवर यहाँ दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए हम इस पर चर्चा करते हैं। मौखिक चर्चा के लिए प्रश्न है, हाथी अपनी सूंड से क्या करता है? तो हाथी अपनी सूंड से पानी पीता है, नहाता है, भोजन करता है। अगला पॉइंट है, हाथी पर किसी कविता की चार पंक्तियां सुनाइए। तो बच्चों, आपको हाथी पर कविता आती हो तो उसकी चार पंक्तियां आप अपने शिक्षक को सुना देंगे।
हाथी के समान किसी बड़े जानवर एवं खरगोश के समान किसी छोटे जानवर का नाम बताइए। तो हाथी के समान बड़ा जानवर है ऊंट और खरगोश के समान छोटा जानवर है बिल्ली। आगे बढ़ेंगे। पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक चार एवं पाँच के अनुच्छेद सात सात मई सन डैश निकेतन में रहेंगे को पढ़िए, तो आप इसको पढ़ लेंगे। आगे देखेंगे लिखित भाषा विकास। प्रश्न क्रमांक एक, दिए वाक्यों में रेखांकित शब्द के विलोम लिखकर पुनः वाक्य बनाकर लिखिए। जो रेखांकित शब्द हैं उनका विलोम बताना है और नया वा, उसका वाक्य बनाना है। पहला है उसका काम अच्छा है, तो उसका वाक्य बनाएंगे उसका काम बुरा है। अच्छा का विलोम होता है बुरा। दूसरा है वह बहुत लंबी है, इसका वाक्य बनाइए वह बहुत छोटी है। लंबी का विलोम छोटी। हमें कितना दुख है, इसका वाक्य बनाएंगे हमें कितना सुख है। दुख का विलोम होता है सुख। आगे बढ़ेंगे, पढ़े गए पठन अंश में किस किस के नाम आए हैं। उदा उत्तर देखेंगे। उदाहरण दिया है देवेंद्र नाथ, और किस किस के नाम आए हैं? रविंद्रनाथ, रवि, रविंद्र। आगे बढ़िए प्रश्न क्रमांक तीन, रविंद्र को कोकिल कंठी क्यों कहा गया? उत्तर में लिखिए कोयल की तरह सुरीला गला होने के कारण उन्हें कोकिल कंठी कहा गया। प्रश्न क्रमांक चार है, देवेंद्रनाथ रवि रविंद्र को लेकर कहाँ गए? इसका उत्तर है शांति निकेतन। देवेंद्रनाथ रविंद्र को शांति निकेतन लेकर गए। आगे बढ़ेंगे शब्द वाक्य पठन लेखन गतिविधियां। वर्ण वा से प्रारंभ होने वाले चार शब्द लिखिए। उदाहरण देखेंगे वजन। वा से और क्या क्या शब्द प्रारंभ होते देखेंगे वारिस, वन, वीर और वीणा। आप भी लिख लें। अगला है पढ़िए, समझिए और लिखिए। तितली एक छोटा और उड़ने वाला सुंदर कीट है। तितली के पंख रंग बिरंगे होते हैं। यह कोई हर कोई इसे पकड़ना चाहता है, पर यह किसी के हाथ नहीं आती। तो इसके आधार पर लिखेंगे। उदाहरण दिया है जैसे छोटा का विलोम पकड़ना, छोटा का विलोम है बड़ा, पकड़ना का विलोम है छोड़ना, सुंदर का विलोम है कुरूप और यह का विलोम है वह।
आगे देखेंगे, निर्देश दिया है पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 11 के अभ्यास दो को कॉपी में हल कीजिए। ये आप हल कर लेंगे। नीचे कुछ वाक्यों को अलग अलग भागों में लिखा गया है, उन्हें मिलाकर शुद्ध वाक्य लिखिए। तो देखेंगे यहाँ तालिका बनी हुई है, का तालिका में जो शब्द आगे पीछे लिखे हैं उन्हें लिखना है। आप देख लेंगे पहला, जैसे पहली बॉक्स में लिखा है गीतांजलि पर उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला। इसी प्रकार रविंद्र सभी रविंद्रनाथ को बचपन में रवि कहकर बुलाते थे। तीसरा है ग नंबर, शांति निकेतन में उन्होंने एक विद्यालय खोला। घ नंबर है साठ वर्ष की आयु में उन्होंने चित्र बनाना शुरू किया। आप भी ऐसे मिलान कर लें। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर उन्हीं वाक्यों को लिखना है, आप यहाँ से देखकर लिख लें। आगे बढ़ेंगे, धारा प्रवाह पठन। पढ़िए। रोशन को मूंगफली बहुत पसंद थी। उसकी माँ उसे थोड़ी थोड़ी मूंगफली देती थी, लेकिन वह ज़्यादा के लिए हट करता था। माँ हमेशा कहती, एक साथ ज़्यादा मूंगफली नहीं खाना चाहिए। मौखिक प्रश्न देखिए, प्रश्न एक है, माँ ने रोशन को ज़्यादा मूंगफली खाने से क्यों मना किया होगा? क्योंकि किसी भी चीज़ को ज़्यादा नहीं खाना चाहिए। लिखित प्रश्न है, प्रश्न एक, किन्हीं तीन अनाजों के नाम लिखिए जिनकी फलियां होती हैं, जैसे मूंगफली। तो उत्तर में लिखेंगे सोयाबीन, मूंग, लोबिया, इन अनाजों की भी फलियां होती हैं। आप भी यहाँ पर लिख लें। आगे बढ़ेंगे, स्वतंत्र पठ अभ्यास। यहाँ पर स्वतंत्र पठन। पेड़ कई प्रकार के होते हैं, जैसे आम, जामुन, नीम, अमरूद आदि। पेड़ों से ताज़ी हवा मिलती है। पेड़ हम सबको आकर्षित करते हैं। पेड़ विभिन्न प्रकार के फल और औषधियाँ भी देते हैं। प्रश्नों के उत्तर एक या दो वाक्यों में लिखिए। इसी के आधार पर प्रश्न दिए हैं। प्रश्न क्रमांक एक, किन्हीं पांच औषधि पौधों के नाम लिखिए। उत्तर में लिखिए नीम, दूसरा जेट्रोफा, तीसरा एलोवेरा, चौथा तुलसी, पांचवा चंदन। प्रश्न क्रमांक दो है, किन्हीं पांच मसालों के नाम लिखिए जिनसे बीमारियां दूर होती हैं। उत्तर में लिखेंगे पहला काली मिर्च, दूसरा जीरा, तीसरा मेथी, चौथा दालचीनी, पांचवा हल्दी। प्रश्न क्रमांक तीन, स्वच्छ भारत पोस्टर देखकर पोस्टर के बारे में तीन पंक्तियां लिखिए।
तो बच्चों, इस पोस्टर को देखकर आपके मन में कौन-कौन से विचार आ रहे हैं उसको आपको यहाँ लिखना है। पहला, हमें कचरे को हमेशा कचरे के डिब्बे में डालना चाहिए। दूसरा, स्वच्छता हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और तीसरा, मुझे स्वच्छता बहुत पसंद है। आप भी लिख लें। आगे देखेंगे, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द या वाक्य लिखिए। आपको शिक्षकों ने जो बोला है उसे आप यहाँ पर लिख लें। पाठ्य पुस्तक के पृष्ठ क्रमांक 10 में दिए गए रिक्त स्थानों को भरिए। <clears throat> तो यहाँ पर आप रिक्त स्थानों को भर लेंगे। जैसे का है, रविंद्रनाथ को गीतांजलि पुस्तक पर नोबेल पुरस्कार पुरस्कार मिला। ख है, रविंद्रनाथ को प्रकृति से बहुत प्यार था। आगे देखेंगे बच्चों, यहाँ पर दिवस तीन का कार्य भी कंप्लीट हो गया। आज हम दिवस चार का कार्य भी यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। मौखिक भाषा विकास या चर्चा। मौखिक चर्चा के लिए प्रश्न दिए हैं। पेड़ पर से चॉकलेट तोड़ने के लिए आप क्या करेंगे? पेड़ पर चढ़ने की, चॉकलेट तोड़ने के लिए हम पेड़ पर चढ़ जाएंगे, मगर बच्चों चॉकलेट तो पेड़ पर लगती ही नहीं है। अगला पॉइंट है, पेड़ लगाने के लिए बीज को ज़मीन में बोते हैं। यदि हम टॉफ़ी को ज़मीन में बोते हैं तो क्या होगा? टॉफ़ी बनाई जाती है, ना कि उसका बीज होता है, इसलिए हम टॉफ़ी को नहीं बो सकते। अगला है, पेड़ लगाने के लिए क्या-क्या करना होता है? पेड़ लगाने के लिए बीज को मिट्टी के, मिट्टी को खोदकर दबाना पड़ता है और उसमें पानी डालना पड़ता है जब तक कि उससे पौधा ना निकल आए, और उसमें प्रतिदिन भी पानी डालना पड़ता है। आगे बढ़ेंगे, लिखित भाषा विकास। प्रश्न एक है, तीन झाड़ीदार पेड़ों के नाम लिखिए। उत्तर में लिखेंगे बेर, नींबू, गुलाब। प्रश्न दो, आपके अनुसार और किन किन चीज़ों के पेड़ होने चाहिए? तो बच्चे चाहते हैं कि उत्तर में लिखेंगे चॉकलेट, पैसे, बिस्किट आदि के पेड़ होने चाहिए। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक तीन, अंग्रेजों का विरोध गुरुदेव ने क्यों किया? इसके उत्तर में लिखिए, जलियांवाला बाग में अंग्रेजों ने निर्देशों, निर्दोषों पर गोलियां चलाई थी, इसलिए गुरुदेव ने अंग्रेजों का विरोध किया। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक चार, शांति निकेतन विद्यालय में बच्चे किस तरह के वातावरण में शिक्षा प्राप्त करते थे? इसका उत्तर है, स्वतंत्रता पूर्वक प्राकृतिक वातावरण में शिक्षा प्राप्त करते थे।
आगे बढ़ेंगे, शब्द वाक्य पठन लेखन गतिविधियाँ। प्रश्न क्रमांक एक, पढ़िए और लिखिए। यहाँ पर शब्द दिए हैं, इन्हें पढ़ना भी है और इन खाली स्थानों में लिखना भी है। शब्द है निर्दोष, उपाधि, महात्मा, चित्रशैली, इन्हें आप लिख लें। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक दो, जोड़ी बनाइए। जोड़ी बनाएंगे, चलिए। छोटा की जोड़ी है बड़ा, सुख का दुख, इधर का उधर, जन्म का मरण और योग्य का अयोग्य। यहाँ खाली स्थानों में लिख लें। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक तीन, इन वाक्यों को पढ़िए और लिखिए। रविंद्रनाथ टैगोर को कोकिल कंठी कहा जाता है। इस वाक्य को पढ़कर इस खाली स्थान में लिख लेना है। दूसरा है, साठ वर्ष की आयु में उन्होंने चित्र बनाना शुरू किया, इसे भी लिख लें। आगे देखेंगे धारा प्रवाह पठन। पढ़िए, मेरे पेड़ पर फूल और फल भी फल भी लगते हैं। मेरे फल को निबोरी कहते हैं। मेरे फल फूल बहुत काम की चीज़ें हैं। इन्हें खाने से पेट की कई बीमारियां दूर हो जाती हैं। इसके आधार पर मौखिक प्रश्न दिया है, आप अपने बारे में तीन वाक्य बोलिए। अपने बारे में तीन वाक्य बोलेंगे, जैसे मेरा नाम राम है, मैं कक्षा चौथी में पढ़ता हूँ, मुझे पढ़ना बहुत पसंद है। आगे देखेंगे लिखित प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक, उपयुक्त अंश को पढ़कर बताइए कि किस पेड़ के बारे में कहा गया है। तो इसके उत्तर में लिखेंगे नीम के पेड़ के बारे में कहा गया है। प्रश्न क्रमांक दो है, आंवले से मिलने वाले किसी एक लाभ को लिखिए। तो इसके उत्तर में लिखिए, आंवले में विटामिन सी होता है जिससे बालों का झड़ना रुक जाता है। आगे बढ़ेंगे स्वतंत्र पठन। यहाँ पर एक चित्र दिया है जिसमें सूचना दी हुई है, पाँच जून विश्व पर्यावरण दिवस पर पेड़ और हम विषय पर निबंध लेखन प्रतियोगिता होगी। इसी के आधार पर प्रश्नों के उत्तर देंगे। लिखित प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक एक, यह सूचना किस विषय से संबंधित है? इसका उत्तर है पेड़ और हम। प्रश्न क्रमांक दो है, पेड़ों की कटाई से पर्यावरण को क्या नुकसान हो रहा है? इसका उत्तर है पेड़ों की कटाई से पर्यावरण में बहुत गर्मी बढ़ रही है। आगे बढ़ेंगे, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द या वाक्य, ये आप स्वयं करेंगे। बच्चों, यहाँ पर आपका दिवस चार का कार्य भी कंप्लीट हो गया। अब हम दिवस पाँच का कार्य भी, सप्ताह सात के दिवस पाँच का कार्य भी यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। <coughs> मौखिक भाषा विकास या चर्चा। यहाँ पर ये चित्र दिया है, इसी के आधार पर हमें मौखिक प्रश्नों के उत्तर देने हैं। पहला है, आप तेल के लिए क्या क्या उपयोग करते हैं? तेल का उपयोग क्या क्या उपयोग के लिए करते हैं? बालों में लगाने के लिए और खाना पकाने के लिए। अगला है, नीम के अलावा और किस पेड़ की टहनी की दातून की जाती है? तो आप अपने तो नीम के अलावा बबूल के पेड़ की टहनी की से भी दातून की जाती है। अगला है, आप अपने दांत साफ करने के लिए किन किन चीज़ों का उपयोग करते हैं? तो हम टूथपेस्ट और ब्रश का उपयोग करते हैं। आगे बढ़ेंगे, लिखित भाषा विकास। लिखित प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक एक, गुरुदेव के संगीत को रविंद्र संगीत क्यों कहा गया? इसके उत्तर में लिखिए, गुरुदेव ने अपने लिखे गीतों की धुन स्वयं बनाई थी, इसलिए इन्हें रविंद्र संगीत कहा जाता है। प्रश्न क्रमांक दो, पाठ के प्रश्न क्रमांक चार के चित्रों को देखिए और लिखिए। यहाँ पर आपको लिखना है, पहला चित्र किस स्थान का है, आपको अपनी पाठ्य पुस्तक को निकालना है और चित्रों को देखना है कि पहला चित्र किस स्थान का है, कलकत्ता का है। दूसरे चित्र में क्या दिख रहा है, रवि और गुरुजी है। तीसरे चित्र में बच्चे के आसपास क्या है, फूल, तितलियां, भंवरे आदि हैं। चौथे चित्र में कौन-कौन दिख रहे हैं, गुरुदेव के बड़े भाई एवं संपादक। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक तीन, जलियांवाला कांड के बारे में अपने शब्दों में लिखिए। इसका उत्तर लिखिए, सन 1919 में अमृतसर के जलियांवाला बाग में अंग्रेजों ने सैकड़ों निर्दोषों को गोलियों से भून डाला था। आगे बढ़ेंगे, शब्द वाक्य पठन लेखन गतिविधियां। प्रश्न क्रमांक एक, शब्दों को पढ़िए और अपनी कॉपी में लिखिए। हरा भरा, क्रियाकलाप, साज सज्जा, प्यार दुलार, मान सम्मान। इन शब्दों को पढ़कर पढ़कर अपनी कॉपी में लिखना है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न क्रमांक दो, वाक्य में रेखांकित शब्दों के अर्थ बताइए। उदाहरण दिया है, विजयी विश्व तिरंगा प्यारा। विश्व का अर्थ होता है संसार। इसी प्रकार कोयल मधुर स्वर में गाती है, मधुर का अर्थ होता है सुरीला। तीसरा है, रविंद्रनाथ देवेंद्रनाथ के पुत्र थे। पुत्र का अर्थ होता है बेटा। प्रश्न क्रमांक तीन है, निम्नलिखित का वाक्यों में प्रयोग करें। पुरस्कार, गुरुदेव को नोबेल पुरस्कार मिला। पुरस्कार के नीचे अंडरलाइन। प्रसिद्ध गुरुदेव की चित्रकला भी प्रसिद्ध थी।
आगे बढ़ेंगे, धारा प्रवाह पठन, पढ़िए, इसे आप पढ़ लें। इसके आधार पर मौखिक प्रश्न देखेंगे। प्रश्न एक है, उपयुक्त गद्यांश को पढ़कर महात्मा गांधी के बारे में अपने शब्दों में बताइए। इसे आप अपने शब्दों में बताएंगे। लिखित प्रश्न है, प्रश्न क्रमांक एक, महात्मा गांधी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? इसका उत्तर है, महात्मा गांधी का जन्म दो अक्टूबर को पोरबंदर में हुआ था। आगे बढ़ेंगे, स्वतंत्र अभ्यास, यहाँ पर सूचना दी है, विद्यालय पत्रिका नटखट का प्रकाशन, इसे आप पढ़ लेंगे। इसके आधार पर हम प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। लिखित प्रश्न दिया है, प्रश्न एक, सूचना के अनुसार विद्यालय में किस पत्रिका का प्रकाशन होता है? नटखट पत्रिका का। इसका उत्तर है नटखट पत्रिका का। प्रश्न क्रमांक दो है, छात्र अपनी रचना या चित्र प्रकाशित करवाने के लिए क्या करेंगे? इसका उत्तर है, स्वयं की रचनाएं अपने कक्षा शिक्षक को देंगे। आगे बढ़ेंगे, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द या वाक्य, इसे आप स्वयं करेंगे। आगे देखिए बच्चों, यहाँ पर दिवस पाँच का कार्य भी कंप्लीट हो गया। अब हम अब हम दिवस छः का कार्य भी यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। सबसे पहले मौखिक भाषा विकास, मौखिक चर्चा के लिए प्रश्न दिए हैं। अपने विद्यालय का पूरा नाम बताइए। आप अपने विद्यालय का नाम बताएंगे। हमारे विद्यालय का नाम है शासकीय उच्चतर माध्यमिक शाला। अगला है, पाठ में आए किन्हीं दो या तीन पात्रों के नाम बताइए। पाठ में आए हैं रविंद्रनाथ, रवि, रविंद्र। आगे बढ़ेंगे, नोबेल पुरस्कार पाने वाले आप पहले एशियाई हैं, ये वाक्य किसने कहा? कहा तो यह वाक्य उनके छात्रों ने कहा था। अगला पॉइंट है, किन्हीं दो वाद्य यंत्रों के नाम बताइए, जैसे बांसुरी, तो वाद्य यंत्र होते हैं तबला और हारमोनियम। आगे देखेंगे, लिखित भाषा विकास, प्रश्न क्रमांक एक है, रविंद्रनाथ को गुरुजी शिक्षा के साथ और क्या सुनाते थे? इसका उत्तर है रामायण और महाभारत की कथाएं। प्रश्न क्रमांक दो, रविंद्रनाथ को बचपन में किस नाम से पुकारा जाता था? रविंद्रनाथ को बचपन में रवि कहकर पुकारा जाता था। आगे बढ़ेंगे, वाक्य पठन लेखन गतियाँ, शब्द वाक्य पठन लेखन गतिविधियाँ।
इन वाक्यों को पढ़िए और लिखिए। ये फूल तितलियाँ और भंवरे कितने सुंदर हैं, इसे पढ़कर यहाँ पर लिखना है। अगला वाक्य है, गुरुदेव हमें आप पर गर्व है, इसे भी यहाँ पर आप लिख लें। आगे बढ़ेंगे। समानार्थ प्रश्न क्रमांक दो, समानार्थी शब्दों का मिलान कीजिए। समानार्थी मतलब जिसका अर्थ समान है, जैसे धरती का अर्थ होता है पृथ्वी, हवा का पवन, पेड़ का वृक्ष और नदी का सरिता। इन खाली जगह पर लिख लें। आगे देखेंगे प्रश्न क्रमांक तीन, महात्मा गांधी रविंद्रनाथ को क्या कहकर बुलाते थे? इसका उत्तर है गुरुदेव। प्रश्न क्रमांक चार, रविंद्रनाथ के बारे में दो वाक्य लिखिए। इसके उत्तर में लिखेंगे, पहला वाक्य, रविंद्रनाथ को प्रकृति से बहुत प्यार था। दूसरा है, रविंद्रनाथ को नोबेल पुरस्कार मिला था। आगे बढ़ेंगे, धारा प्रवाह पठन, उसे आप पढ़ लें। इसके आधार पर मौखिक प्रश्न देखेंगे। प्रश्न क्रमांक एक, नेहरू जी के संबंध में कोई दो बातें बताइए। तो नेहरू जी यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे। और दूसरा वाक्य है कि नेहरू जी को बच्चे चाचा नेहरू कहकर पुकारते थे। आगे बढ़ेंगे, लिखित प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक, बच्चे नेहरू जी को चाचा नेहरू क्यों कहते थे? इसके उत्तर में लिखिए, नेहरू जी को बच्चे से बहुत प्यार था, इसलिए बच्चे उन्हें चाचा नेहरू कहते थे। आगे देखेंगे स्वतंत्र अभ्यास, यहाँ पर चित्र दिया हुआ है, इसी के आधार पर हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। लिखित प्रश्न, प्रश्न क्रमांक एक है, चित्र के बारे में दो वाक्य लिखिए। इसका उत्तर लिखेंगे, पहला, तितलियां और फूल बहुत सुंदर है। दूसरा वाक्य, बच्चे तितलियों के साथ खेल रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, शिक्षक द्वारा बोले गए शब्द या वाक्य लिखिए। यहाँ पर आप स्वयं लिख लेंगे। तो बच्चों, यहाँ पर आपका दिवस छः का कार्य भी कंप्लीट होता है। आपको वीडियो कैसा लगा? यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम हमारे चैनल पर आपके लिए सभी वीडियो उपलब्ध कराने वाले हैं, आगे वाले भी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.